हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Reet Sewing Crafts में। तो आज हम प्लाजो पैंट का एक बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन बनाएंगे जिसे हम ट्रायंगुलर कटवर्क के साथ रेडी करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं।
तो इस डिज़ाइन को रेडी करने के लिए मैंने ये पैंट में से ही कपड़ा लिया है जिस पे मैंने पेपर पेस्टिंग लगा ली है। और ये लंबी तो मैंने उतनी ही ली है जितनी हमारी प्लाजो पैंट की मोहरी है, और चौड़ाई में ये लगभग चार इंच है, ये देखिए। तो अब हम पेपर पेस्टिंग वाली साइड पे ही हम यहाँ पे मार्किंग करेंगे इस तरीके से। पहले इसको सीधा सीधा मार्क कर लेते हैं हम। और एक मार्क मैं यहाँ पे डेढ़ इंच का करूंगी। डेढ़ इंच हम इस तरीके से मार्क करेंगे। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये नीचे वाली साइड पे हम एक मार्क यहाँ पे करेंगे और एक मार्क हम यहाँ पे करेंगे। दो दो इंच के गैप पे हमें मार्क करना है। तो ये देखिए, पहले मैंने यहाँ पे मार्क किया है, उसके बाद दो दो इंच के गैप पे मैंने मार्क किए हैं, ये देखिए। तो अब हमने ऊपर वाली साइड पे मार्क करना है। पहला मार्क जो है वो हम एक इंच के गैप पे करेंगे इस तरीके से, यहां से एक इंच के गैप पे ऐसे। यहाँ पे हमने एक इंच का गैप लेना, उसके बाद फिर से हम दो दो इंच का गैप लेंगे। तो इस तरह से ये सेंटर आ जाएगा नीचे वाली मार्किंग का। और अब हम क्या करेंगे, इनको आपस में मिलाना है हमें। तो इस तरीके से इसको इससे ऐसे, फिर इसको इससे, फिर ऐसे सारे मार्क्स को हम आपस में मिला देंगे। तो ऐसे हमारा ये पैटर्न मार्क हो चुका है और अब हम इसको अपनी पैंट प्लाजो पे स्टिच करेंगे। तो पहले हम पैटर्न को इस तरफ से ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे एक रफ स्टिच कर देंगे। तो ये सिलाई हमने लगा ली है और अब हम इसको अपनी प्लाजो पैंट पे रख के स्टिच करेंगे। तो ये मेरी प्लाजो पैंट है जिसको मैंने एक तरफ से स्टिच कर लिया है और इसकी मैंने सीधी साइड ली है। और पैटर्न को इसके ऊपर हम उल्टा करके रखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे एक रफ स्टिच कर देंगे और यहाँ पे भी, ताकि हमारा ये पैटर्न हिले ना। तो दोनों तरफ हमने रफ स्टिच कर ली है और अब हमने अपनी मार्किंग के साथ साथ सिलाई लगानी है।
तो सिलाई हमारी लग चुकी है और अब हमने ये बीच वाले फैब्रिक को कट करना है। यहाँ से हम ये ऊपर वाली रफ स्टिच तो हमें खोलने की ज़रूरत नहीं है, ये कट ही जानी है, नीचे वाली हम बाद में खोलेंगे। इस तरीके से हमें एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए कट करना है। तो ऐसे हमने बीच वाले सारे फैब्रिक को कट कर दिया है और अब हम यहाँ पे छोटे छोटे कट्स लगाएंगे। यहाँ पे बीच में हमें लगाने हैं। ये वाला कट हम सिलाई तक लगाएंगे, लेकिन सिलाई नहीं कटनी चाहिए। ऐसे यहाँ से भी। तो कट्स भी हमारे लग चुके हैं और अब हम ये वाली रफ स्टिच खोल देंगे। तो रफ स्टिच भी हमारी खुल चुकी है और अब हम इसको पलट लेते हैं। यहाँ कोने से हम शुरू करेंगे। आप ऐसे किसी सिलाई या पिन की मदद से इसके कोने बाहर की तरफ ऐसे निकाल सकते हो। ऐसे ही हमने अपने सारे ट्रायंगल्स पलट लेने हैं। तो ये वाला डिज़ाइन पैंट पे बनाने के लिए आपको कोई भी एक्स्ट्रा मार्जिन लेने की ज़रूरत नहीं है। जितना ही भी आपने पैंट पैंट की लेंथ रेडी करनी है आप उतनी ही इसको कट कीजिए, क्योंकि एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए हम ऊपर से ये वाला फैब्रिक स्टिच करते हैं। बस ऐसे ही आपने सारे कोने बाहर की तरफ निकालते हुए इसको पलट लेना है। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ना। और अब हम इसको प्रेस कर देंगे। तो ये देखिए प्रेस करने से इसमें कितनी अच्छी फिनिशिंग आ गई है। और अब हम इसको पीछे से सिलाई लगा देते हैं। तो देखिए इसमें पीछे से भी कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। और अब हम यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे किनारे की सिलाई भी हमने पीछे से लगा ली है और अब हम फिटिंग की सिलाई लगा देते हैं इसको।
तो पहनने के बाद ये कुछ ऐसे आ जाएगा। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.